कि 60 सेकेंड का ही मिनट क्यों माना जाता है ये 60 सेकेंड का मिनट हो और 60 मिनट का ही ये घंटा क्यों माना जाता है 70 मिनट का या 50 मिनट का घंटा क्यों नहीं है ये घंटे का जो टाइमिंग फिक्स की है उस किस ने की है 60 minute का ही घंटा क्यों होता है 60 second का ही minute क्यों होता है और 100 पल का आप बताइए 1 second में कितने पल होते हैं कितने लव होते हैं कौन बताएगा कितने पल का 1 second होता है 100 100 100 बार जब टिक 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 सौ बार बीत जाती है तब एक सेक एंड होता है आपको पता है आप देख लिएजे आपके मोबाल में सब चीजां मिल जाएंगे यह जो टाइमिंग परफेक्ट टाइमिंग है ना यह किसने तयार किये जब ब्रह्माजी सरश्टी उत्पन्य कर रहे थे तो ब्रह्माजी ने सब कुछ बनाया समय बनाया टाइमिंग बनाई कितने लव का कितना घटी होगी कितने घटी का कितना पल होगा कितने पल का कितना प्रहर होगा हमारे यहां प्रहर होता था है ना चार प्रहर बीत गए इतने प्रहर बीत गए इतने लव होता था जैसे घड़ी होती घड़ी क्या बोलते 24 मिनट की एक घड़ी होती है 24 मिनट हमारे यहां पहले क्या होता था एक घड़ी में काम हो जाएगा दो घड़ी में काम हो जाएगा जैसे पहले की न पैमाने अलग होते थे जैसे आज हम लोग कहते हैं एक किलो पहले बोला जाता था एक सेर पहले क्या बोला जाता था एक सेर आधा सेर मतलब आधा किलो एक किलो नहीं बोला जाता था चालिस पचास साल पहले सामान गाव में हम लोगों ने भी देखा है पहले गाव में एक सेर बोला कितने सेर आपको सक्कर चाहिए एक सेर, दो सेर, तीन सेर, पाथ सेर हा या ना तो पहले की गड़त अलग हुआ करती थी अलग तरीके हुआ करते थी जमाना बदला तो भासा बदल गए पहले सेर से काम होता था इस दोर को कितने लोगों ने देखा है एक सेर, दो सेर, आप कितने लोग जानते हैं जानते हैं, एक सेर अब तो किलो में सब चीज़ां चलने लग गई किलो ग्राम में उसी तरह पहले जब हमारे यहां घंटा मिनिट जब घड़ी नहीं होती थी न तब क्या चलता था 24 अच्छा जो आज के 200 साल पहले समय कैसे देखा जाता था बताओ आज के 200 साल पहले या 100 साल पहले मेरे सामने मेरे गाओं में पहली घड़ी आई थी पहले हमारे गाओं में घड़ी नहीं थी किसी के आँए एक दीवार घड़ी आई थी एक गाओं के माल गुजार थे तो फिर हम सभी लोग घड़ी देखने जाया करते थे अरे घड़ी कैसी होती है घड़ी देखने जाया करते थे दीवार घड़ी फिर माँ पूछा करती थी कितने बज गए तो हम लोग जाके ये बताया करते थे कि छोटा कांटा तीन मैं है और बड़ा कांटा बारा मैं है बस इतना पता होता था कितने बज गए ये नहीं पता होता था ये दार हम लोगों ने खुब देखा गाउं की बाचे हमारे गाउं में एक टीवी आई थी तो हम बच्चे पूरी रात पूरा दिन टीवी के सामने बैटे जिसके गर में टीवी आई न वो सर पकड़ के बैटा रहा करता था यहीं बैटे रहते हो कभी जाया भी करो नहीं उसी के घर बस खाने पीने जाए और तुरंद भाग के आ जाए उन लोगों का कोई टाइम टेवल नहीं रात के बारा बजे भी दरवाजा खटकाटा खोलो टीवी देखना है कुछ भी नहीं आ रहा है तो एड ही देख रहे हैं चूना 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 यहीं देख रहे हैं पहले एक ही चैनल चलता था डीडी वन उसी में अब जितने एड आए जो आए सब उसी को देखना है सब देखते जे रात के दो दो बजे देखते देखते वहीं सोजा सबेर उटके जाते थे नहाने के लिए ऐसे टीवी देखने बादे तो घड़ी जब आज जब घड़ी नहीं हुआ करती थी किसी के पास तब लोग टाईम कैसे देखते थी तब कैसे पता लगता था कि बहु के बेटा कितने बचके कितने मिनट पर पैदा हुआ फिर उसी आधार पर कुंडलियां होती थी बताओ जब घड़ी नहीं थी तो टाइम कैसे देखा जाता था बताओ सूर्य भगवान के प्रकास से सूर्य भगवान के प्रकास से देखा जाता था अच्छा चलो दिन मैं तो सूर्य भगवान के प्रकास से उसकी छाया नाप लेने से भी पता चल जाता है कितने बच के कितने मिनट सूर्य भगवान की छाया बता देती है कितने मिनट पर ये छाया यहां आगी मतलब समेतना हो गया चलो दिन मैं तो छाया बता देगी रात को कैसे देखेंगे रात के 9 बजे तो रात को चांद की छाया बताती थी समय अचा चलो, अमा वश्या की रात को तो ना चांद होता है, ना सूर होता है रात को है ना ना तारे दिखते दी मौसम विगड गया, तो कुछ नहीं, फिर कैंसे देखेंगे समय तो अब बताओ, उस इस्ठिती पर समय कैंसे देखा जाता था आज मैं आपको एक बहुत बड़ा साइंस बताने वाला हूँ अच्छा ये बताओ संकर जी के उपर एक घड़ा रखो उसमें एक छेद बनाओ और पानी भर दो ये परंपरा हमारी रही है के नहीं बोलो हा या ना संकर जी के उपर घड़ा रखकर छेद करके पानी भरने से ये क्या है इसके पीछे साइंस क्या है ये बताओ संकर जी के उपर घड़ा क्यों रखा जाता है और एक एक बूंद संकर जी पर पानी क्यों गिराया जाता है इसका science क्या है scientific reason क्या है आप आश्चर मानेंगे आपको शाद आश्चर लगें कि उस जमाने की ये संकर जी की उपर रखा हुआ घड़ा ये कोई घड़ा सामाने घड़ा नहीं हुआ करता था उस जमाने की घड़ी हुआ करती थी कि इतना पानी यदी इस पर है इतनी तेजी से पानी गिरने के बाद तो इतनी देर में इतना पानी गिर गया मतलब इतना समय चला गया वो जो घड़े का पानी था वो पानी बताया करता था आप देखो ना एक घड़े में छेद कर दो और पानी से भर दो तो वो एक टाइमिं में खाली होगा यह 15 में खाली होगा घड़ा का छेद जितना बड़ा होगा उतने जल्दी पानी खाली होगा और जितना बारीक छेद होगा उतनी देर में पोगड़ा तो एक टाइमिंग हमारे रिसी मुनियों एक टाइमिंग एक रिदम में वह घड़ा सैट करते थे उसका छेद कितना बड़ा हो और कितना पानी उसमें भरा आज भी जैसे बाल्टी आपके आप यूज करते हैं उसमें लिखा होता है किस में इतना पानी में ये 10 लीटर आएगा यदि 15 लीटर में एक लाइन बनी होती यहां तक पानी है तो 15 लीटर है यहां तक पानी है तो 5 लीटर है हाई ना एक लिखा हुआ होता था उसी प्रकार आज के बहुत पहले जब घड़ी-बड़ी नहीं हुआ करती थी और निकालके वो घड़े में पानी भर दिया जाता था रात को विसेश रूप में रात को और जो लोग टाइमिंग नहीं देख पाते थे वो लोग अपने घर में वो घड़े का उपयोग करते थे उनको बिधी बताई जाती थी कि इस समय इतने बजे ऐसे इस प्रकार से घड़ा में पानी भरना है और वो घड़े का टपकता हुआ पानी घड़े में बचा हुआ पानी बताता रहेगा कि समय इतना हो गया इस प्रकार से जैसे कोणारक मंदिर में एक चक्र बनाया गया है पत्थर का उस पत्थर पर जब सूर भगवान का प्रकास पड़ता है तो वो चक्र में पड़ा हुआ प्रकास और प्रकास की छाया आज भी आज ये 1400 साल कुराना मंदिर है आज भी आप वहाँ जाएंगे और वहाँ देखेंगे तो आज भी 1400 साल बाद भी आज भी वह चक्र बिल्कुल परफेक्ट घड़ी की टाइमिंग बता रहा है इतने बच के इतने मिनट हो गए आज भी बता रहा है तो ये सारी चीजें हमारे देश में आल्रेडी पहले से थी ये सब गणना किसने निकाली ब्रह्मा जी भागवजी में ये पूरा काल क्रम लिखा हुआ है कि ऐसे ऐसे सम कुछ लिखा है भागवजी में मतलब पूरा साइंस जो एक कंप्यूटर में हम लोग चीजें देखते हैं बारीक से बारीक वो सारी चीजें भागवजी में हजारों साल पहले हमारे रिसी मुनियों ने लिख दी छूरियां लिख दी ताकि आपको यदि जरूरत पड़े त अब जरूरत नहीं है उन चीजों की लेकन सुरुवात वहीं से हुई है सूत्र वहीं है आज भी जब समय आगे पीछे हो जाता है एक सेकेंड दो सेकेंड का तो हमारा भारत पूरी दुनिया में भारत को माता क्यों कहा जाता है कोई आप से सवाल कर ले के भारत को माता क्यो कहा जाता है आप आश्यर मानेंगे जब अमेरिका की घड़ी कभी कभी एक सेकेंड आगे पीछे होती है यह बिगड़ती है जब समय बिगड़ जाता है कभी कभी आपको पता है दुनिया की घड़ी भी कई वार बिगड़ जाती है एक सेकेंड दो सेकेंड का हेर फेर जब हो झाल